देखें दोस्तों आज मैं आपको ख़जूर और इमली की चट्णी बनाना बताती हूं इसमें मैंने तोड़ी ख़जूर लिये इतने अपको थोड़ी से इमली लिये यह वाली और तोड़ी यह पीस गुड़ के लिए हैं करीमें करीमें 100 ग्राम के आशपास गुड़ हैं मैं को अच्छे से दो के पानी विगोदी 2-3 गंठे के लिए इमली और खरजूर दोनों को अम इन दोनों को में बॉयल करूंगी कुकर में 2-3 सीटी लगाके तो जल्दी से अब में लोग इनको छान सकते हैं इसने में सौफ्ट हो जाएग एकदम देखें दोस्तों आज मैं खजूर और इमली को अच्छे से वाश किया और विगो के इनको 2-3 गंठेकली में रख दिया अब इनको में कुकर में सीटी लगाऊंगी और फिर बान में में गुड डालके इनको बॉयल करूंगी वापस कुकर में सीटी लगाने के बाद ठंडी करके इसको चानना हमें इमली और खजूर इनको में निवायल किया अब यह ठंडा होगे ना अब इसको में चान लेती हूँ चानने के लिए मैं यह वाली नेट यूज करी हूँ जो में फालसे के शर्मत में आप लोग को बताई हूँ तो इससे क्या बहुत इजी रता चानने में देखे दोस्तों इससे में नेक में डाली ना अब इससे दबा दबा के शानती हूँ तो इससे बहुत इजी रता हमारे को काम करने में चलनी की भी जरुवत नहीं है इस तरह से करनी में देखे बहुत आराम सो जाता है इसमें यह देखे दोस्तों मैंने इमली को चलनने उससे चान के अब गे उसको चाना भॉय करके, यह देखिए इस तरह से गुट को चान के मैं ने तयार किया है, क्योंकि जो भी कच्छा होता है वो निकल जाता है. इसलिए अब मैं इसको भी इसमें डाल देती हूँ, इसलिए मैं ने थोड़ा सा ही गुट दिया है, ज्यादा नहीं दिया, यह तो ब ये काला नमक, चादा नमक, थोड़ी नाल मिर्च, थोड़ी काली मिर्च, ये डाल दूए सेखावा जीरा, तो इसे हमारी छत्ली भोट ही टेस्टी बनती है, और फटाबट भी बन जाती है, इसमिंहें जारा टायम नहीं लगती है, इसमें में दोस्तों देड़के आदी काली टीश्पून काली मिर्ची देदी, एक चम्मच एक सेकावा जीरा, बोन चम्मच में आ एक काला नमक, स्वाध अनुसार साधा नमक भी देदेते हूं, ये स्वाध अनुसार में थोड़ा ये साधा नमक भी देदी, सेदा नमक मेरे पास ये मेंने दिया, ये आधी टीश्पू में लाल मिर्ची भी दे रहेती हुँ कस्विरी मिर्ची हमारे यह में दे रहेती हुष्व है अब इसे 19-20 मिनिट में गेस्पीस को अच्छे से खोलाऊंगी तो यह माली इंदे की चटनी बन के तियार हो जाएगी दोस्तो मसाले आप अपने स्वाद अनुसार डाले हैं अपन भुलें, लाइक जरूर करें, कमेंट वोक्स में कमेंट करें, ये देखें मेरी के इमली की चट्नी, खजूर और इमली की बन के तयार हो गई है, ये ठंडी होने के बार और गाड़ी हो जाएगी, इसे में 10 से पन्ना मेंट और सीजाई हूँ, ये हम बोटल बरके रख देंगे बार भी तो भी खराब नहीं होगी, फ्रीज में भी रखेंगे, तो महिनों ही नहीं खराब होती है, ये हमारी बन के तयार होगी, इमली की चट्नी तयार होगी, मैं बोटल में इस तरह भरके इसको रख दूंगी फ्रीज में, बार भी रख सकते हैं, फ्रीज में भी रख सक झालते